जय हिंद एवरीवन, मैं नितिन निकोड़े स्वागत करता हूँ आप सभी का एक हमारे एक नए वीडियो में। तो आप सभी को पता है कि आप सभी के प्रैक्टिकल के एग्ज़ाम आ रहे हैं और आपके प्रैक्टिकल के एग्ज़ाम में SLR Rifle के पार्ट्स के बारे में आपको पूछा जाता है। जब भी आपका प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम होता है तो आपके सामने ये हथियार को रखा जाता है और इसके जो मुख्य मुख्य पार्ट्स हैं ये आप सभी को प्रैक्टिकल के एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो आज की इस क्लास में जो इसके बेसिक बेसिक मुख्य वाले जो पार्ट्स हैं ना, इन भागों के बारे में हम आज समझने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखते रहिए। तो इसका जो सबसे पहले हम यहाँ से शुरू करते हैं, तो ये जो पूरा पार्ट कहलाता है ना, इसे हम जो है वो बट प्लेट के नाम से जानते हैं। बट प्लेट होता है ये वाला। उसके बाद में ये जो कड़ी आप देख रहे हो ना, इसको बोला जाता है रियर स्लिंग कड़ी। क्या बोला जाता है इस कड़ी को जो है वो रियर स्लिंग कड़ी। उसके बाद में ये जो पूरा पार्ट है ना, इसे बोला जाता है बट प्लेट। क्या बोला जाता है ये बट प्लेट आपका, सॉरी बट कहलाएगा, ठीक है। बट प्लेट तो आपका ये होगा, बट ये बट कहलाएगा। उसके बाद में ये आपका जो है वो है आपका पिस्टल ग्रिप। क्या कहलाएगा ये ये पिस्टल ग्रिप आपका कहलाएगा। उसके बाद में यहाँ पर अगर आप आओगे तो ये जो पार्ट है आपका जो है वो ट्रिगर गार्ड है। उसके बाद में ये आपका ट्रिगर है। जैसे आप इसको दबाते हो तो आपके राइफल की जो गोलियाँ है वो बाहर निकलती है। ये आपका ट्रिगर है और इसको जो है वो प्रोटेक्ट करने के लिए ये ट्रिगर गार्ड है। उसके बाद में यहाँ पर जो है वो ये मैगजीन कैच है, ठीक है। इधर से दिखा दूँ मैं आपको, ये मैगजीन कैच होता है। जब तक आप मैगजीन कैच को नहीं दबाओगे तब तक ये जो मैगजीन है ना वो आपके बाहर नहीं निकलेगी। तो मैगजीन कैच को दबाते हुए हमें मैगजीन को निकालना पड़ेगा। मैगजीन को निकालेंगे तो ही तो हम इसमें बुलेट्स भर पाएंगे, इसमें गोलियां भर पाएंगे। इसलिए ये होता है मैगजीन कैच और ये होती है आपकी मैगजीन। ओके, क्या हुआ ये मैगजीन। उसके बाद में ये आपका होता है कैरिंग हैंडल, मतलब आप हथियार को एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाने के लिए ये कैरिंग हैंडल का यूज़ करते हो। ओके, चलो उसके बाद अगर मैं बता दूं तो ये होता है आपका फोर हैंड, इसको बोला जाता है फोर हैंड। क्या बोला जाता है इसे, आप फोर हैंड बोलते हो। ये जो है आपका पार्ट, ये होता है आपका फोर साइड प्रोटेक्टर, इसको बोला जाता है four side tip protector. Four side protector होता है ये। उसके अंदर जो है ना, यहाँ पे छोटा वाला एक पार्ट आपको देखने को मिल रहा है, इसको बोला जाता है फोर साइड टिप, ठीक है। क्या होता है ये फोर साइड टिप, जहां से आप निशाना लगाते हो सही तरीके से, फोर साइड टिप होता है। उसके बाद में यहाँ पर ये जो कड़ी देख रहे हो, ये जो है वो फ्रंट स्लिंग कड़ी बोला जाता है इसको, इसको फ्रंट स्लिंग कड़ी बोला जाता है। उसके बाद में ये जो काला वाला जो पूरा इतना इतना जो भाग आप देख रहे हो, ये आपका बैरल कहलाएगा। क्या कहलाएगा, बैरल। उसके बाद में बैरल के नीचे यहाँ पर अगर देखोगे तो ये संगीन स्टड होता है। क्या बोला जाता है इसको, संगीन बॉयनेट स्टड बोला जाता है। इसमें आप बॉयनेट लगाते हो। बॉयनेट पता है ना आपको क्या होता है, जो एक चक्कू होता है जो लगाया जाता है गोलियां खत्म होने के बाद में दुश्मन को खत्म करने के लिए, इसमें बॉयनेट स्टड को लगाया जाता है, ठीक है। उसके बाद में ये फ्लैश हिडर कहलाता है। ये क्या कहलाएगा आपका, फ्लैश हिडर। याद रखना ये जो खाचे खाचे है फ्लैश हिडर। अब एक बात यहाँ पे बताने वाली और रह गई है, जैसे कि ये आपका सेफ्टी कैच कहलाता है। ये क्या होता है आपका सेफ्टी कैच। जब इसको ऑन ऑफ करते हो ना तो ये आपके हथियार की जो बुलेट्स है वो बाहर निकलती है।
जब तक आप इसको ऑन ऑफ नहीं करोगे तो आपके हथियार की बुलेट्स बाहर नहीं निकलेगी। क्यों? देखो जब क्या होता है, अगर सेफ्टी कैच की पोजीशन अगर आप ऑन रखोगे, ठीक है, तभी जो है आप हथियार इससे फायर कर पाओगे। नहीं तो क्या होता है, मान लो इस तरीके से हथियार रखा हुआ है और आपने इसकी पोजीशन ऑन नहीं की है तो भैया कोई भी आके जो है वो बुलेट्स मतलब ट्रिगर दबाएगा तो गोली बाहर निकलेगी ना। तो इसलिए हमें जैसे आपका mobile switch on switch off होता है तो उसी तरीके से इसका स्विच ऑन स्विच ऑफ यहाँ पर होता है, ठीक है। इसको सेफ्टी कैच बोला जाता है, याद रखेंगे सभी। उसके बाद दूसरी जो है ये इधर ये अगर आप देखोगे तो ये आपका कहलाएगा मैग्स, ये बॉडी कवर कहलाएगा। क्या कहलाएगा? ये बॉडी कवर कहलाएगा। और यहाँ पर देखो ये, ये कॉकिंग हैंडल, जब तक इसको फायर करने के बाद आपको कॉक करना ज़रूरी होता है, ठीक है। ये कॉकिंग हैंडल कहलाता है, ठीक है, ये कॉकिंग हैंडल कहलाएगा। तो ये है बस बेसिक बेसिक पार्ट्स जो कि मैंने आपको बता दिए हैं, और इससे ज़्यादा तो कोई बाकी तो अंदर वाले पार्ट्स हैं, अंदरूना जो भी ऊपर ऊपर वाले पार्ट्स हैं मैंने लगभग सारे बताने की कोशिश की है। तो आई होप कि आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना। और आपको पता नहीं है कि हमारी MISSION NCC की बुक भी आ चुकी है, ठीक है। और आपके एग्जाम में सेम इसी में से पूरे क्वेश्चंस आएंगे। अगर जब आपका प्रैक्टिकल का एग्जाम होगा तो वेपन ट्रेनिंग के प्रैक्टिकल के एग्जाम में आपसे क्या क्वेश्चन पूछेंगे, जैसे कि अगर मैं दिखा दूं तो ये प्रैक्टिकल के एग्जाम में जो है वो आपको यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ओके, अब जिनको नहीं पता है उनको मैं बता दूँ, देखिएगा इस तरीके से ये बुक है और यहाँ से आपको प्रैक्टिकल के एग्जाम में आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ये आपका प्रैक्टिकल का एग्जाम होता है तो इसी में से आपके पूरे क्वेश्चंस आने वाले। ओके, अगर आपने अभी तक बुक ऑर्डर नहीं किया है तो कहाँ से ऑर्डर करोगे, तो मेरा मोबाइल नंबर आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या लिंक दे दूंगा, वहाँ से बुक को ऑर्डर करना और अपनी पढ़ाई यहाँ से शुरू कर देना, ठीक है। कोई भी डाउट हो तो व्हाट्सअप नंबर मैंने दे दिया है, उसके ऊपर आप मुझसे कॉल पे बात कर सकते हो। आई होप कि आपको एसएलआर के बारे में समझ में आ गया होगा। आ, फिर से एक बार एक, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच चुका है कि इस एसएलआर का पूरा नाम क्या होता है, ठीक है। तो एसएलआर का पूरा नाम होता है सेल्फ लोडिंग राइफल, ठीक है, वन ए वन, याद रखना seven point six two M M self loading rifle one A one इस हथियार का पूरा नाम होता है, जो हम सभी को पता होना चाहिए, ठीक है। तो बिल्कुल मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायनारा अलविदा, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय एवरीवन।